प्रेश्न है दस मीटर उचे संक्वाकार टेंट के आधार की परीधी चम्बालिस मीटर है टेंट बनाने में प्रियुक्त कैनवास का छेतरफल ग्यात करना है तो सबसे पहले ये पता होना चीए कि कैनवास क्या होता है कैनवास का छेतरफल ग्यात करना है इसके लिए हम कैन बास बनाते हैं यह हमारा संकू बनके तैयार हो गया अब यहां हमें दिया हुआ है कैन बास की उन्चाई एच बरावर दस मीटर परीधी परीधी बरावर है 45 मीटर हमें ग्यात करना है कैन बास का छेतरपल कैन बास का छेतरपल हमें ग्यात करना है कैन बास का छेतरपल यानि कैन बास का छेतरपल बकर प्रस्ट का छेतरपल संकू के बकर प्रस्ट का छेतरपल चेतर पर बरावर होता है पाई आर एल अब हमें दो चीज ग्यात करनी है यानि की आर और एल ग्यात करनी है तब जाकर के हम इसका छेतरपल निकाल सकते हैं संकू की त्रिया कूचाई और आर बरावर होती है त्रिज्या तो यहां पर आर निकालते हैं हम आर बरावर निकालते हैं यानिकी टू पाई आर बरावर चंबालिस अब यहां हम यहां हम टूपा यार चंबालिस निकालेंगे तो हमारे पास में आ जाता है आर बरावर साथ मीटर अब हमें एल ग्यात करना त्रिया कूचाई तो एल बरावर होता है आर स्क्वेर प्लस सोरी एल स्क्वेर बरावर आर स्क्वेर प्लस एच स्क्वेर तो यहां पर आर बरावर साथ है तो साथ स्क्वेर प्लस एच बरावर 10 स्क्वेर एच स्क्वेर बरावर 10 स्क्वेर इसको निकालने पर एल बरावर हो जाएगा एक सो निकास अंडरूर एक सो निकास एल बरावर आएगा एल बरावर आएगा बारा पॉइंट दो गुणा करने पर अब हम इसका मान इसमें रख देते हैं पाई आर एल में तो पाई बरावर हो जाएगा बाईस बटे साथ आर बरावर साथ और एल बरावर हो जाता है बारा पॉइंट दो बरावर दो सो अड़स पॉइंट चार मीटर अड़स पॉइंट चार मीटर हमें प्राप्त होगा तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दो सो अड़सट पॉइंट पांच बर्ग मीटर स्कॉयर तो आपकी समझ में आगया होगा कि इस कांसर कैसे निकालते हैं वीडियो को लाइक करना और चैनल को सबिस्क्राइब करना धन्यवाद ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सबिस्क्राइब कीजी और बेल आइकन को प्रेस कीजी और अपनी दोस्तों में सियर कीजी और कमेंट सेक्षन में कमेंट करना नहीं भूले तो यहां पर हमें इस प्रेस में दो चीजे ग्याद करनी थी एक तो थी हमारी पाय रयल को एक कुष्चन एक ता इसमें तीन चीजे क्याद करना है चेतर फल तरिजया और तरिया को भूचाही संकुकिी तब जाकर के इस कुशच्चन का हल निकलेगा प्योंड़ प्योंड़ जो